Hello friends, first of all welcome to this channel BSc nursing query. आज का जो मेरा टॉपिक है फ्रेंड्स कि अगर आप भी IGIMS में किसी भी nursing फील्ड में अगर admission लेना चाहते हैं तो आपको जिन बेसिक चीज़ों के बारे में जानना चाहिए, आज मैं इन्हीं सब के बारे में बताने वाली हूँ। जैसे कि अगर प्रिपरेशन से रिलेटेड हो गया, काउंसलिंग रिलेटेड हो गया, एकेडमिक रिलेटेड हो गया, assignments and clinical related, hostel related, course related, fee related, ये सारा जो बेसिक चीज़ है जो आपको जानना चाहिए वो इसके बारे में मैं बताना चाहूँगी। कैसे आप प्रिपरेशन करें, क्या कैसे यहाँ आना है, यहाँ पे क्या क्या चेंजिंग होगी, आपका पहले जैसे रह रहे थे उसके बाद इस यूनिवर्सिटी में जब आएंगे तो यहाँ पे क्या क्या चेंजिंग होगी, कैसे उसके साथ एडजस्टमेंट आपको करना होगा, सब कुछ कैसे मैनेज करना होगा, इन सब चीज़ों को मैं के बारे में मैं थोड़ा आइडिया आपको देना चाहूँगी ताकि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना फेस करना पड़े और नए इन्वायरमेंट में आप इजीली अपने आप को एडजस्ट कर लें फ्रेंड्स। तो मेरा आज का मेन यही पर्पस है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि प्रिपरेशन रिलेटेड, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी है IGIMS में, यहाँ पे क्या है, ये एक मेडिकल फील्ड है, मतलब जो भी स्टडी होगी आपको मेडिकल फील्ड से रिलेटेड होगी। तो उस मेडिकल फील्ड में यहाँ पे आपका एमबीबीएस आता है, nursing कोर्स आते हैं, इसके अलावा बहुत सारे जैसे फिजियोथेरेपी, ये सारे कोर्स आते हैं, बहुत सारे कोर्स आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर बेसिक देखा जाए तो आपको एक, एक ही एग्ज़ाम होगा जो नीट का एग्ज़ाम होगा, उसी के थ्रू admission होगा, ये तो आप जानते ही होंगे। तो मैं बस यही बताना चाहूँगी कि आपको सिर्फ नीट का ही प्रिपरेशन करना है। अगर आप नीट के लिए पढ़ाई कर रहे हैं तो आपका एक मतलब कि हाई लेवल पे ही स्टडी होगा और अच्छे से प्रिपरेशन होगी, तो आपको कोई ना कोई कोर्स मिल ही जाएगा। अगर मान लेते हैं यहाँ पे अगर एमबीबीएस ना मिला तो आपको कोई nursing फील्ड मिल जाएगा, अगर nursing फील्ड में admission ना मिला तो भी इसके अलावा बहुत सारे फील्ड है, बहुत सारे courses हैं जो कि आपको मिल सकते हैं फ्रेंड्स। तो अगर आप ज़्यादा कोर्स के बारे में ज़्यादा डिटेल में आप जाना चाहें तो उसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप उसको उसके बारे में भी डिटेल में जान, जान सकते हैं फ्रेंड्स। तो अगर यहाँ पे मैं बस यही बताऊंगी कि आपको जो भी प्रिपरेशन करना है आपको नीट के बेसिस पे करना है, आपको बस नीट का प्रिपरेशन करना है और अलग से कुछ नहीं करना है। तो जो भी सब्जेक्ट्स हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये सारे इन सब चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसका अलग से एग्ज़ाम नहीं देना, उसी के थ्रू आप आएंगे। नेक्स्ट अगर देख ले काउंसलिंग रिलेटेड, तो अभी आप देख ही रहे हैं कि अभी काउंसलिंग हुई तो क्या हुआ, थ्री फेज़ में हुआ, फर्स्ट काउंसलिंग, सेकंड काउंसलिंग, फिर अभी थर्ड काउंसलिंग है तीस दिसंबर को। इसके बाद आपकी क्लासेज स्टार्ट होंगी। तो वही आपको काउंसलिंग से रिलेटेड अगर उसमें क्या क्या चाहिए उससे रिलेटेड भी बहुत सारा video मैंने बनाया है। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उसके बारे में भी देख सकते हैं। काउंसलिंग होने के बाद फ्रेंड्स अगर आप यहाँ आ जाते हैं तो यहाँ पे भी बहुत सारी नई नई चेंजिंग होगी जो कि आपको फेस करना पड़ेगा। जैसे अगर एकेडमिक में देखें तो क्या होगा कि आपका जो टाइमिंग है नाइन टू फाइव होगा थ्री क्लासेस में, तो इसी पूरा दिन आपका मतलब कि स्टडी में ही निकल जाएगा। तो इसके साथ ही आपको हर चीज़ मैनेज करके चलना पड़ेगा।
आपकी स्टडी भी होगी, असाइनमेंट्स भी बनाने होंगे, बहुत सारे प्रेजेंटेशंस देने होंगे। इसके साथ ही आपको हर चीज़ बैलेंस करके चलना होगा। जो भी प्रिपरेशन है, जो भी प्रेजेंटेशन आपको अच्छे से करना होगा। बहुत सारा nursing फील्ड में बहुत सारे असाइनमेंट्स होंगे, बहुत सारे सब्जेक्ट्स भी हैं जिस, लेकिन एक चीज़ है कि आपको बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स भी पढ़ने को मिलेंगे, क्योंकि जब तक अभी हम ट्वेल्थ तक अगर देखें तो ट्वेल्थ तक बहुत सारे सब्जेक्ट्स नहीं पढ़े होते हैं, तो उसके बाद यहाँ आएंगे तो साइकोलॉजी हो गया, nursing फाउंडेशन हो गया, ये सारे मतलब कि बहुत नए नए सब्जेक्ट्स मिलेंगे, तो वो सारा आपको पढ़ना होगा। तो इससे और इसके अलावा जो आपको अगर hostel रिलेटेड देखें तो hostel रिलेटेड में भी अगर hostel लेना है आपको तो उसकी hostel की जो भी रूल रेगुलेशन है कि आपको शाम में बाहर नहीं जाना है, hostel में ही मेस होगा, वहीं आपको नाश्ता खाना जो भी लंच सब कुछ वहीं वहीं आपको खाना खाना होगा। फिर उसके अलावा जो भी hostel के रूल रेगुलेशन है ये सारे कुछ आपको फॉलो करने होंगे। फ़ी रिलेटेड देख ले तो IGIMS जो है एक ऑटोनोमस है और सेमी गवर्नमेंट है, तो यहाँ पे भी आपका फ़ी लगेगा, तो ऐसा नहीं कि एकदम से फ्री हो, यहाँ पे भी आपके पैसे लगेंगे।
आई
इसके अलावा जो है यहाँ पे आएंगे तो आपको क्या क्या चेंजिंग होगा कि एक तो सबसे पहले नए इन्वायरमेंट होंगे, नए दोस्त होंगे, तो आपको अच्छी आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, अच्छे से आपको मैनेजमेंट आना चाहिए, ताकि जो भी जो भी नए इन्वायरमेंट में आए, नए क्लास में आए, तो जैसे भी शुरू से जैसे पढ़ाई हो रहा है तो सब कुछ आपको एक साथ ही लेकर चलना है। ऐसा नहीं कि एक दो दिन भी अगर आप पीछे रह गए कि नहीं आज का कल पढ़ेंगे, फिर आपका बहुत लेट हो जाएगा, फिर आपको मैनेज करने में दिक्कत होगा। एक चीज़ और है फ्रेंड्स कि जैसे सब्जेक्ट्स हैं आपका क्या होगा कि फ़र्स्ट ईयर में ज़्यादा ही सब्जेक्ट पढ़ना है, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे आप नेक्स्ट ईयर में जाएंगे, फिर थर्ड ईयर में, तो आपका सब्जेक्ट्स कम हो जाएगा, यानी कि थ्योरी पोर्शन है वो कम हो जाएगा और क्लिनिकल पोर्शन जो है वो आपका ज़्यादा हो जाएगा। जैसे कि अगर फर्स्ट ईयर का देखें तो फर्स्ट ईयर में आपको सेवन टू नाइन सब्जेक्ट्स होंगे और क्लिनिकल्स होगा। उसके अलावा अगर सेकेंड ईयर में देखें तो सेकेंड ईयर में फाइव टू सिक्स सब्जेक्ट होंगे, फिर थर्ड ईयर में देखें तो फोर सब्जेक्ट होंगे, फिर फोर्थ ईयर में देखें तो थ्री सब्जेक्ट होंगे। इस तरह से आपका सब्जेक्ट जो है थ्योरी का वो कम होते जाएगा, लेकिन आपका थ्योरी क्लिनिकल आवर वो ज़्यादा होते जाएगा। तो इस तरह से कि क्योंकि आपको धीरे धीरे क्लिनिकल ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज आपको देना है, तो उसके लिए आपको ज़्यादा प्रिपेयर किया जाता है और साथ ही आपको थ्योरी पोर्शन भी पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा आपको टीचिंग स्किल भी बताया जाएगा यहाँ पे, क्योंकि bscnursing के थ्रू बाद आपको सिर्फ एक नर्स ही नहीं बनेंगे, इसके अलावा बहुत ज़्यादा स्कोप है। आप एक रिसर्चर भी बन सकते हैं, आप एक प्रोफेसर भी बन सकते हैं, ट्यूटर भी बन सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक टीचिंग स्किल आनी चाहिए, तो उसके लिए भी आपको प्रिपेयर किया जाता है। माइक्रो टीचिंग ये सारी होंगी।
तो इन सब चीज़ों के लिए आपके पास कॉन्फिडेंस होना चाहिए, अब पहले से प्रिपेयर रख, अपने आप को रखना चाहिए ताकि यहाँ पे आपको आने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा अगर मेडिकल रिलेटेड देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि अगर आप IGIMS के स्टूडेंट्स बन जाएंगे, मीन्स आप जब यहाँ आ जाएंगे, आपका एडमिशन हो जाएगा, आपको आईडी कार्ड मिल जाएगा, आई कार्ड मिल जाएगा, तो उसके बाद आपका जो भी ट्रीटमेंट होगा अगर IGIMS के थ्रू तो वो फ्री में होगा। तो वो आपका ये एक बेनिफिट है कि जो भी अगर ट्रीटमेंट लेना हो आपको IGIMS में तो सारा कुछ आपको फ्री में होगा, लेकिन सिर्फ आपका होगा, आपके फैमिली मेम्बर्स का नहीं, सिर्फ आपका होगा। क्यों क्योंकि ट्रीटमेंट के लिए आई कार्ड की ज़रूरत होगी और आई कार्ड तो आपके पास होगा, तो इसलिए सिर्फ आपको फ्री में इलाज होगा। इसके अलावा अगर क्लिनिकल फील्ड में देखें तो इसके लिए आपको आपका जो है कम्युनिकेशन स्किल ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आपको जाना होगा वार्ड में, वहाँ पेशेंट से मिलना होगा, उसके लिए आपको आईपीआर अच्छा रखना होगा, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप जो है पेशेंट के साथ या फिर किसी के साथ भी अच्छा रखना हो ताकि आपका उनसे इंटरेक्शन अच्छा हो और ज़्यादा अच्छे वे में आप कम्युनिकेट कर सकें। क्योंकि आपको जब आप क्लिनिकल फील्ड में जाएंगे तो आपको ये सारी चीज़ें सीखना होगा कि कैसे कम्युनिकेट करें, किस तरह ट्रीटमेंट देना है, ये सारा कुछ आपको देखना होगा। इसके अलावा जो भी आपको असाइनमेंट मिलता है या फिर प्रेजेंटेशंस होते हैं वो सारे आपको अच्छे से करने होंगे, क्योंकि जो असाइनमेंट्स है उस पर भी आपका मार्क्स होगा। इंटरनल मार्क्स जो होता है ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होता है, जो भी आपका होल मार्क्स होगा वो हंड्रेड मार्क्स का जब एग्ज़ाम होता है यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम, तो उसमें बस सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम होगा, बाकी ट्वेंटी फाइव आपको इंटरनल जाएगा। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको जो भी असाइनमेंट्स मिलते हैं वो सारे अच्छे से करने होंगे, जो भी प्रेजेंटेशन होता है वो सारा अच्छे से करने होंगे, टेस्ट होता है उसमें अच्छे मार्क्स लाने होंगे, एग्ज़ाम होंगे उसमें अच्छे मार्क्स लाने होंगे, क्योंकि इन सब का मार्क्स आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स में कन्वर्ट होकर ऐड होकर जाता है फ्रेंड्स। तो इन सब पे आपको मार्क्स मिलेंगे, इसलिए ये सब सारा आपको अच्छे से करना होगा। तो इसके अलावा आप इसके अलावा फ्रेंड्स एक बात और कि जो भी यहाँ पे आपको नया एनवायरनमेंट मिलेगा तो आपको वैसा फील नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे तो साथ में बहुत अच्छा भी लगता है, दोस्त नए नए बनेंगे। लेकिन यही है कि आपको जल्दी अपने आप को एडजस्ट कर लेना है और हर चीज़ आपको अच्छे वे में लेकर चलना है। तो मेरा आज का यही पर्पस था फ्रेंड्स कि जो भी बेसिक चीज़ें हैं, जो थोड़ा बहुत आपको आइडिया दे दूँ कि क्या-क्या चेंजिंग हो सकती है। तो आई थिंक ये आपके लिए हेल्पफुल होगी। एंड आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, थैंक यू.